ये आकाशवाणी है। अब आप कनकलता से समाचार सुनिए। जम्मू कश्मीर में आज विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण में वोट डाले जा रहे हैं। दोपहर बाद तीन बजे तक छियालीस दशमलव एक दो प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया। केंद्र शासित प्रदेश के छह जिलों में 26 विधानसभा क्षेत्रों के सभी 3,502 मतदान केंद्रों पर कड़ी सुरक्षा के बीच सुबह सात बजे से मतदान शुरू हुआ। इस चरण में लगभग 25 लाख अठहत्तर हजार मतदाता दो सौ उनतालीस उम्मीदवारों के राजनीतिक भाग्य का फैसला करेंगे। निर्वाचन आयोग ने स्वतंत्र, निष्पक्ष और सुचारू मतदान के लिए व्यापक प्रबंध किए हैं। जम्मू कश्मीर में तीन चरणों में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं। 18 सितंबर को पहले चरण में इकसठ प्रतिशत से अधिक मतदान हुआ। तीसरे चरण में 1 अक्टूबर को 40 निर्वाचन क्षेत्रों के लिए वोट डाले जाएंगे। वोटों की गिनती 8 अक्टूबर को होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मतदाताओं से वोट डालने और लोकतंत्र को मजबूत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने की अपील की है। इस बीच 15 देशों के वरिष्ठ राजनयिकों का उच्चस्तरीय शिष्टमंडल जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव के निरीक्षण के लिए आज कश्मीर का दौरा कर रहा है। विदेश मंत्रालय ने बताया कि शिष्टमंडल में अमेरिका, मैक्सिको, गयाना, दक्षिण Korea, Somalia, Panama, Singapore, Nigeria, Spain, दक्षिण अफ्रीका, नॉर्वे, तंजानिया, रवांडा, अल्जीरिया और फिलीपींस के राजनयिक शामिल हैं। हरियाणा में चुनाव प्रचार जोरों पर है। विभिन्न पार्टियों के स्टार प्रचारक आज प्रत्याशियों के समर्थन में जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं। प्रधानमंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता नरेंद्र मोदी ने सोनीपत के गोहाना में 22 विधानसभा क्षेत्रों के उम्मीदवारों के पक्ष में जन आशीर्वाद रैली को संबोधित किया। श्री मोदी ने कहा कि भाजपा सरकार के अंतर्गत हरियाणा ने उद्योग और कृषि जैसे क्षेत्रों में शीर्ष राज्यों में अपनी जगह बनाई है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने आज उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में यूपी इंटरनेशनल ट्रेड शो के दूसरे सत्र का उद्घाटन किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम क्षेत्र के विकास में काफी बढ़ोतरी हुई है। सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्री जीतन राम मांझी तथा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी इस अवसर पर उपस्थित थे। पांच दिन के इस आयोजन में सत्तर देशों के 350 प्रदर्शक भाग ले रहे हैं। केंद्र सरकार की प्रमुख पहल मेक इन इंडिया को आज 10 साल पूरे हो गए हैं। इस अवधि के दौरान सरकार ने कई प्रमुख योजनाएं लागू की हैं। इन कार्यों से भारत के विनिर्माण परिदृश्य में क्रांति आई है और हमारी आर्थिक व्यवस्था मजबूत हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मेक इन इंडिया पहल के 10 वर्ष पूरे होने का स्वागत किया है। श्री मोदी ने एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि मेक इन इंडिया भारत को विनिर्माण और नवाचार शक्ति केंद्र बनाने के 140 करोड़ भारतीयों के सामूहिक संकल्प का उदाहरण है।
अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री किरेन रिजिजू ने उम्मीद व्यक्त की है कि वक्फ संशोधन विधेयक की समीक्षा के लिए गठित संसद की संयुक्त समिति आगामी शीतकालीन सत्र के पहले सप्ताह में अपनी रिपोर्ट पेश कर सकती है। उन्होंने कहा कि समिति को अब तक एक करोड़ से अधिक सुझाव प्राप्त हुए हैं। मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल में अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय की सौ दिन की उपलब्धियों पर मीडिया को जानकारी देते हुए उन्होंने कहा कि अभी व्यापक विचार विमर्श चल रहा है और समिति विभिन्न सरकारी तथा सामाजिक संगठनों से विचार तथा सुझाव मांग रही है। वैश्विक ब्रोकरेज कंपनी गोल्डमैन सैक्स ने कहा है कि भारत वर्ष 2030 तक सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्थाओं में से एक बनने की ओर अग्रसर है। अमेरिका के न्यूयॉर्क स्थित इस कंपनी के अनुसार पिछले कुछ वर्षों में भारत की आय वृद्धि स्थिर हुई है। सत्रह वर्ष से कम उम्र के खिलाड़ियों के सैफ चैंपियनशिप फुटबॉल में भारत ने मालदीव को तीन शून्य से हरा दिया है। भूटान में इस प्रतियोगिता के ग्रुप ए में भारत की ओर से सैमसन ने एक और हेमने चुंग ने दो गोल किए। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।